सर्दियों के मौसम में आंवले का अचार हर घर में बनता है और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ आंवले के अचार की बहुत ही आसान रेसिपी। कम तेल मसालों से बनी ये अचार न धूप में सुखाना है और ना इसमें विनेगर वगैरह की ज़रूरत है। सिंपल रेसिपी है और आप इसे डेली खा सकते हैं क्योंकि तेल मसाले हम कम यूज़ करेंगे इसमें।
तो चलिए आज की बहुत ही आसान रेसिपी शुरू करते हैं।
आंवले का अचार बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 500 ग्राम आंवला लिया है। आंवले को अच्छे से धो ले और इसके बाद सूखे कपड़े से पोंछ ले। अब हम इसको स्टीम करेंगे। तो स्टीम करने के लिए एक पतीले या किसी भी बड़े बर्तन में पानी डालें और इसके बाद इसके ऊपर कोई भी स्ट्रेनर या फिर आटा चालने वाला चालन होता है ना, कुछ भी रख के जिस पे ये स्टीम हो सके वो वाला बर्तन इसके ऊपर रख दे। अगर आपके पास स्टीमिंग पॉट है यानी स्टीम करने वाला बर्तन है तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं यहाँ पे ये आटा चालने वाला जो चालन आते हैं ना, ये चलनी, ये इसके ऊपर रख देती हूँ। या फिर किसी प्लेट में अगर छेद है तो उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम ये आंवला जो है वो इसके ऊपर रख देंगे और उसके बाद इसे ढक के पंद्रह मिनट के लिए स्टीम करेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखना है। ये देखिए, ऐसे ढक्कन लगा दे और पंद्रह मिनट के लिए हम इसे मीडियम फ्लेम पे छोड़ देंगे। पंद्रह मिनट बाद हम देखेंगे कि आंवला जो है वो स्टीम हो चुका है। ये देखिए, पहले से थोड़ा सा सॉफ्ट हो गया है। तो बस हमें इसे इतना ही पकाना था। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे गैस को बंद कर देंगे और इसे निकाल के ठंडा कर लेंगे। जब ये आंवला ठंडा हो जाएगा तब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसके बाद हम इस आंवले को बीज से अलग कर लेंगे। तो यहाँ पे जब ये ठंडा हो जाएगा ना तब आप इसे ऐसे हल्का सा प्रेस करेंगे तो ये देखिए इसके सारे पीसेस जो है वो अलग अलग हो जाएंगे खुद ही, मतलब इसे कट करने की ज़रूरत नहीं है, सारे स्लाइसेस आंवले के जो है वो खुद ही अलग हो जाएंगे। बीज को हटा दें और उसके बाद इसे ऐसे अलग कर लें। तो नाइफ़ यहाँ पे इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है, बस आप इसे ऐसे ही हल्का सा प्रेस करके और सारे पीसेस को अलग कर लें। अब हम इस आंवले को पंखे के नीचे या धूप में आधे घंटा के लिए रख देंगे। तो जब तक ये थोड़ा ड्राई हो रहा है ना तब तक हम क्या करेंगे, मसाला बना लेंगे। तो इसके लिए एक पैन में एक बड़ा चम्मच काला वाला सरसों, एक बड़ा चम्मच पीला वाला सरसों ले लेंगे, एक बड़ा चम्मच हम इसमें जीरा ले लेंगे, एक बड़ा चम्मच हम इसमें साबुत धनिया डाल देंगे, एक चौथाई छोटे चम्मच हम इसमें साबुत मेथी डाल देंगे, सोलह सत्रह हम इसमें साबुत काली मिर्च डाल देंगे और इन सबको हल्का सा भून लेंगे। आप इसमें चाहिए तो सौंफ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे इन सबको मैंने हल्का सा रोस्ट कर लिया है। देखिए इसका कलर जो है वो ब्राउन नहीं होना चाहिए, बस हल्का सा गर्म होके खुशबू आने लगे तभी हम गैस को बंद कर देंगे और इसे हम ग्राइंडिंग जार में निकाल देंगे। ये सब मसाले हल्के से ठंडे हो जाएंगे ना तब आप इसे ऐसे पीस लें। पानी का इस्तेमाल नहीं करना है और मसालों को पूरा ठंडा ना करें, हल्का गर्म रहे तभी आप इसे पीस लें। इसे हम थोड़ा सा ठंडा हो जाने देंगे, उसके बाद इसे पीस लेंगे। तो जब तक ये ठंडा हो रहा है तब तक हम क्या करेंगे, सरसों के तेल को गर्म कर लेंगे। तो एक कप मैंने यहाँ पे सरसों का तेल लिया है। सरसों का तेल अचार में बहुत ही अच्छा टेस्ट लेके आता है, लेकिन अगर आपको नहीं पसंद है ना तो आप नॉर्मल कुकिंग ऑयल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पे ये मसाले जो है वो मैंने ग्राइंड कर लिए हैं। ये देखिए मैंने इसका बारीक यानी फ़ाइन पाउडर नहीं बनाया, थोड़ा दरदरा रखा है। और सरसों तेल अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो इसे तब तक गर्म करें जब तक इससे धुआं नहीं निकलने लगे। जब ये धुआं निकलने लगेगा तब गैस को बंद कर दें और इसे हल्का सा ठंडा कर लेंगे।
अब हम चलते हैं अचार बनाने के प्रोसेस में। तो यहाँ पे ये जो मसाला हमने ग्राइंड किया है उसे मैंने एक बड़े बर्तन में डाला। एक बड़ा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे, दो बड़े चम्मच हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, एक बड़ा चम्मच हम इसमें आमचूर का पाउडर डाल देंगे, थोड़ा सा हींग डाला मैंने, इसके साथ हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और इसके बाद ये तेल जो गर्म है ना वो इसमें डाल देंगे। हल्का गर्म तेल डालने से मसाला जो है वो इसमें अच्छे से पक जाता है। खौलता हुआ तेल नहीं डालें, मसाले में थोड़ा सा गर्म तेल डालें। तेल डालने के बाद हम इसे ऐसे मिला देंगे। तो यहाँ पे मसाले को भी हमने थोड़ा सा भून लिया था और गर्म तेल डाला है तो मसाला जो है वो तेल में ही बहुत अच्छे से पक जाता है। तो ये हमारा मसाला जो है वो तैयार है। तब हम डाल देंगे इसमें आंवला और इसके साथ अगर आपको हरी मिर्च पसंद है ना तो हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। ध्यान रहे ये जो अचार है वो आप फ्रिज में रख के यूज़ करना है क्योंकि आंवले को हमने धूप में नहीं सुखाया है। तो आप इस अचार को ऐसे फ्रिज के बाहर रखेंगे तो अचार जो है वो ख़राब हो जाएगा। तो यहाँ पे आंवले के साथ मैंने 100 ग्राम हरी मिर्च ली है, उसे बीच से चीरा लगा दिया है और इसे इसमें डाल के मिक्स कर देंगे। हरी मिर्च इसमें ऑप्शनल है, अगर आपको हरी मिर्च नहीं डालनी है तो आप बस आंवले का अचार बना सकते हैं। अब हम इन सबको अच्छे से मिला देंगे। तो ये हमारा आंवले का अचार बनके तैयार है। इसमें विनेगर वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये इंस्टेंट अचार है। अब हम कढ़ाई को ढक देंगे और तीन से चार घंटे के लिए छोड़ देंगे। तीन चार घंटे बाद हम इसे वापस एक बार मिक्स करेंगे। तो जब आप इसे तीन चार घंटे के लिए छोड़ेंगे ना तो अचार जो है वो मसालों और नमक को अच्छे से अब्जॉर्ब कर लेता है। ये देखिए, तो मैंने इस अचार में बहुत ज़्यादा तेल का इस्तेमाल नहीं किया है। अगर आपको ज़्यादा ऑयली खाना है तो आप इसमें तेल की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। तो ये हमारा आंवले का instant achar जो है वो बन के तैयार हो गया है। तो अगर आपको आंवला नहीं पसंद है तो आप इसमें हरी मिर्च खा सकते हैं क्योंकि फैमिली में बहुत सारे लोग होते हैं ना जिन्हें हरी मिर्च पसंद होता है, किसी को आंवला पसंद होता है, तो दोनों के हिसाब से ये अचार जो है वो आप बना सकते हैं। तो ये हमारा झटपट बनने वाला और बहुत ही टेस्टी आंवले का अचार जो है वो बन के तैयार हो गया है, जिसे बनाने में आपने देखा हमें मैक्सिमम एक घंटे लगे और इस अचार को बना के आप फ्रिज में रख के दो हफ्ते तक आराम से खा सकते हैं। तो बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी, आप इस अचार की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। आप चाहिए तो तेल की क्वांटिटी इसमें और भी कम कर सकते हैं, मतलब बस मसाले को मिक्स करने के लिए आप उतना तेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की सुपर टेस्टी आंवले के अचार की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर आज की अचार की रेसिपी ट्राई करने के बाद आपको पसंद आए तो आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।